Hello everyone, this is Dushyant Singh और आप देख रहे हैं अध्ययन अड्डा यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UPSSSC PET exam के सिलेबस के बारे में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि पीईटी के फॉर्म रनिंग में हैं और आप सभी ने फॉर्म फिलअप कर भी दिया होगा और नहीं किया है तो जल्द से जल्द अपना फॉर्म फिलअप करें। किसी भी एग्ज़ाम की जब हम तैयारी करते हैं तो उसके लिए सबसे मैंडेटरी चीज़ होती है उस एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में हमको कम्प्लीटली पता होना चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम उसी चीज़ को कवर करने की कोशिश करेंगे कि पीईटी के एग्ज़ाम में किस किस पोर्शन से क्वेश्चन आने हैं, कौन-कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन सभी बिंदुओं के बारे में चर्चा करनी है। सबसे पहले बात करते हैं हिस्ट्री की। तो हिस्ट्री को उन्होंने दो भागों में बांटा है, यानी आप एक भाग में पूरा इतिहास रख सकते हैं भारत का और दूसरे भाग में आप इंडियन नेशनल मूवमेंट को रख सकते हैं, यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों को। तो हिस्ट्री जो है केवल भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो है, इंडियन नेशनल मूवमेंट है, वो पाँच नंबर का पूछा जाना है पोर्शन, और बाकी का इतिहास है वो पाँच नंबर का। तो कुल मिलाकर के हम कह सकते हैं कि इतिहास से जो क्वेश्चन आएंगे आपके लगभग दस क्वेश्चन आएंगे दस नंबर के, ठीक है। कौन-कौन से पार्टिकुलर टॉपिक आपको अच्छी तरीके से कवर करने हैं उनके बारे में जान लीजिए। सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ना है आपको, फिर वैदिक संस्कृति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, मौर्य वंश, गुप्त वंश, हर्षवर्धन, राजपूत काल, सल्तनत काल, मुगल वंश और मराठा। इसके साथ साथ ब्रिटिश राज का अभ्युदय, जैसे कब से जो है भारत में ब्रिटिश राज का उदय होता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जिसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है, इससे भी प्रश्न बनेंगे आपके। इसके साथ साथ जब अंग्रेज़ों ने हमारे ऊपर राज किया तो उनके बाद में हमारे सामाजिक और आर्थिक ढांचे में क्या-क्या परिवर्तन हुए, क्या-क्या प्रभाव देखने को मिले, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इतने सारे टॉपिक आपको हिस्ट्री में तैयार करने हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों के बारे में बात करें तो स्वाधीनता, स्वाधीनता आंदोलन के यानी स्वतंत्रता आंदोलन के प्रारंभिक वर्षों की स्थिति क्या रही थी, वहाँ की कौन-कौन सी प्रमुख घटनाएं थी, इनके बारे में आपको जानना है। इसके साथ साथ स्वदेशी आंदोलन हो गया या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन हो गया, इसमें गांधी जी की भूमिका क्या रही थी और गांधी जी के साथ साथ अन्य नेता भी थे, उनकी क्या भूमिका रही थी, वहाँ से कौन-कौन से प्रश्न बन सकते हैं, ये आपको इन दोनों आंदोलनों को भी कवर करना है। इसके साथ साथ अन्य क्रांतिकारी आंदोलन भी हुए थे, उनके बारे में जानना है। उग्र राष्ट्रवाद का उदय, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। विधायी संशोधन, ब्रिटिश इंडिया एक्ट, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना और इससे संबंधित सुभाष चंद्र बोस के जीवन से संबंधित प्रश्न भी आपको देखने को मिल सकते हैं। इतना सारा पोर्शन आपको जो है हिस्ट्री में कवर करना है। जैसे जो स्टार्टिंग के यहाँ पे जो दे रखे हैं आपको टॉपिक सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, अगर आप चाहें तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, अध्ययन अड्डा चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको ये सारे टॉपिक बिल्कुल डिटेल में अच्छी तरीके से हैंड रिटन नोट्स के साथ में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। अगर आप चाहें तो वहाँ से भी कवर कर सकते हैं।
इसके बाद में आते हैं ज्योग्राफी के ऊपर। ज्योग्राफी ओवरऑल आपका पूछा जाना है पाँच नंबर का, जिसमें कहाँ कहाँ से आपको कवर करना है। भारत एवं विश्व का जो फिजिकल ज्योग्राफी है, भौतिक भूगोल है, वो आपको देखना है। कौन कौन से पार्टिकुलर टॉपिक्स आपको अच्छी तरीके से कवर करने हैं, कहाँ पे ज़्यादा ध्यान देना है। जैसे नदियाँ हो गई, नदी घाटियाँ हो गई, ठीक है, जलवायु, मौसम, टाइम जोन, पूरे वर्ल्ड को कितने टाइम जोन में बांटा गया है, ठीक है। और टाइम जोन से संबंधित ये प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं कि भारत में आ, कोई समय हो रहा है तो उसी समय, जैसे मान सकते हैं कि हम दूसरे देश में कौन सा समय हो रहा होगा, ये टाइम जोन जब आप पढ़ेंगे, मैंने पूरा वीडियो डाल रखा है टाइम जोन का, अगर वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ भूजल संसाधन, जनसांख्यिकीय परिवर्तन, पर्वत, पहाड़ी, हिमनद, ग्लेशियर वगैरह, इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है। मरुस्थल एवं शुष्क क्षेत्र, वन, खनिज संसाधन, खनिज संसाधनों के संबंध में आपको भारत के संबंध में पढ़ना है, पूरे विश्व के बारे में आपको नहीं जाना है। मेनली क्वेश्चन जो बनेंगे खनिज संसाधनों से वो भारत के संबंध में ही बनेंगे, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको ज्योग्राफी में कवर करनी है। इकोनॉमी से जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे 1947 से 1991 तक, यानी भारत की स्वतंत्रता के बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे तक कौन-कौन से प्रमुख परिवर्तन हुए इंडियन इकोनॉमी में। ऐसे योजना आयोग है, पंचवर्षीय योजना है, फाइव ईयर प्लान जो होते हैं, योजना आयोग, पंचवर्षीय योजनाएं, मिश्रित अर्थव्यवस्था, इसमें प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर मिलकर के किस तरीके से अपनी अर्थव्यवस्था को आगे ले जाते हैं, इसके बारे में आपको प्रश्न पूछे जाने हैं। हरित क्रांति हो गई, दुग्ध विकास, ऑपरेशन फ्लड जिसे कहते हैं, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस तरीके से हुआ, किस बैंक की स्थापना कब हुई, इसमें कौन-कौन से रिफॉर्म्स किए गए, कौन-कौन से सुधार किए गए, ठीक है। और सुधारों से संबंधित अन्य प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं कि जैसे इंडियन इकोनॉमी में जो आर्थिक सुधार हैं वो कौन-कौन से सुधार हुए, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में कौन-कौन से सुधार हुए, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर के संबंध में कौन-कौन से सुधार हुए, लेबर रिफॉर्म्स कौन-कौन से हैं, श्रम सुधार कौन-कौन से हैं। इसके अलावा जीएसटी जो कि लेटेस्ट टॉपिक है, जीएसटी भी यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। Indian constitution and public administration, भारतीय संविधान और लोक प्रशासन से पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें आपको तैयार करना है भारतीय संविधान की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, नीति निर्देशक तत्व क्या होते हैं, मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य, हमारी जो संसदीय ढांचा है किस तरीके का है, संसदीय व्यवस्था किस तरीके की है, संघीय व्यवस्था ये भी देखना है आपको, फेडरल सिस्टम। इसके साथ साथ में केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाएंगे, संघ एवं केंद्र शासित प्रदेश, और हमारा जो जुडिशियरी सिस्टम है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और उसके अधीनस्थ जो कोर्ट हैं उनसे संबंधित प्रश्न भी आपको इस वाले टॉपिक से पूछे जाने हैं, इस पूरे पोर्शन से पूछे जाने हैं, ठीक है। ये पूरा पोर्शन पाँच नंबर का रहेगा आपको। अगर ये भी कवर करना है आपको तो ये प्लेलिस्ट में जाइए आप, वहाँ पे आपको ये सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। बिल्कुल हैंड रिटन नोट्स आप चाहें तो वहाँ से ले सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं। उसमें ये सारे टॉपिक जो हैं बहुत ही कम समय में और इफेक्टिव तरीके से कंप्लीट किए गए हैं।
जनरल साइंस भी आपका पाँच नंबर का आएगा, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इन तीनों से संबंधित प्रश्न देखने को मिलेंगे। ये पाँच नंबर का रहेगा। मैथमेटिक्स का कुछ ज़्यादा पोर्शन यहाँ पे नहीं पूछा जा रहा है, आपको बड़ी नॉर्मल से चैप्टर पूछे जाने हैं, ये पाँच नंबर में रहेंगे। जैसे आपको होल नंबर्स, पूर्ण संख्याएं, भिन्न, दशमलव, परसेंटेज, साधारण अंकगणितीय समीकरण, वर्ग एवं वर्गमूल, घातांक एवं घात एवं एवरेज से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, तो मैथ तो काफ़ी नॉर्मल रहने वाला है। आपको चैप्टर्स के नाम देखने से ही पता चल रहा होगा कि पूर्ण संख्या, भिन्न, दशमलव, परसेंटेज, अंकगणितीय समीकरण, ठीक है, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, घातांक, घात, औसत, ये काफ़ी नॉर्मल से चैप्टर होते हैं, ये पाँच नंबर के पूछे जाएंगे। ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है, तरीके से तैयारी करनी है। देखिए, किसी भी एग्ज़ाम की स्ट्रेटजी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। आप अंधाधुंध कुछ भी पढ़ते रहो, उससे एग्ज़ाम कभी नहीं निकलता है। जब भी हम किसी एग्ज़ाम को ध्यान में रख के तैयारी कर रहे होते हैं तो सबसे पहले उसके सिलेबस को आप अपने दिमाग में उतार लीजिए। बिल्कुल एक इमेज होनी चाहिए आपके दिमाग में कि सिलेबस किस तरीके का है, कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जाने हैं। ठीक है, तो बेफालतू की चीज़ें नहीं पढ़नी है और एग्ज़ाम में पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि आपको क्या नहीं पढ़ना है। तो आप कोई भी स्टैंडर्ड बुक फॉलो कर सकते हैं कहीं से भी, और अपनी सोर्सेज जो है कम से कम रखिए ताकि आपको कोई भी डिस्ट्रैक्शन पैदा ना हो। अब जनरल हिंदी की बात करते हैं। जनरल हिंदी पाँच नंबर की पूछी जानी है, जिसमें से आपको ग्रामर से संबंधित, जनरल हिंदी संबंधित कौन-कौन से टॉपिक अच्छी तरीके से कवर करने हैं, वो है संधि, विलोम शब्द और पर्यायवाची, और इसके अलावा वाक्यांशों के लिए एक शब्द जिन्हें आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। ठीक है, लिंग, जेंडर के बारे में प्रश्न पूछे जाएंगे। श्रम श्रुत भिन्नात्मक, मतलब जो शब्द ऐसे होते हैं जो सुनने में समान लगते हैं लेकिन उनका अर्थ अलग-अलग होता है, ऐसे वर्ड्स को आपको देखते देखना है। इसके साथ साथ मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ और एरर से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाएंगे। कोई भी सेंटेंस दे दिया हिंदी का, उसमें कोई भी एरर होगी वो आपको फाइंड करनी है, या फिर अशुद्ध या शुद्ध वाक्य देखना है। ठीक है, इसके साथ साथ गद्य एवं पद्य दोनों से संबंधित जो लेखक और उनकी प्रमुख रचनाएं हैं, इनसे संबंधित प्रश्न भी यहाँ पे पूछे जाने हैं। जनरल इंग्लिश भी पाँच नंबर की रहेगी, जिसमें आपका जो पोर्शन है वो बटा रहेगा इंग्लिश ग्रामर में, और अनसीन पैसेज पूछा जाएगा, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, दो या तीन प्रश्न होंगे वो आपको देने हैं, एक दो प्रश्न आपका जनरल इंग्लिश से रहेगा। फिर लॉजिक एंड रीजनिंग की बात करें तो ये पाँच नंबर में रहेगी आपकी रीजनिंग, और इसमें भी बहुत नॉर्मल से चैप्टर हैं, एक दो चैप्टर है जैसे आपको खास तरीके से देखना है, कैलेंडर एवं घड़ी, ये थोड़ा सा टफ लगता है, और बाकी तो सभी नॉर्मल सी चीज़ें हैं, बड़ा छोटा, क्रम एवं रैंकिंग, रिलेशन, समूह से भिन्न शब्द, चार ऑप्शन दे दिया आपको, तीन उसमें से कोई शब्द ऐसे दे रखे हैं जो एक ही चीज़ से कनेक्ट होते हैं, एक ही ग्रुप से कनेक्ट होते हैं, एक जो है डिफरेंट शब्द होगा वो आपको छांटना पड़ेगा। कारण एवं प्रभाव, इससे संबंधित रीजनिंग में पूछा जाएगा। कोडिंग डिकोडिंग ये तो पूछा ही जाता है और बड़ा नॉर्मल सा चैप्टर है, आराम से आप कवर कर सकते हैं। इसके साथ साथ कथन, विश्लेषण एवं निर्णय, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। करंट अफेयर पर आपको बहुत अच्छा फोकस करना है। करंट जो है आपका दस नंबर का रहने वाला है। आप इसमें राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध की जो घटनाएं हैं वो आपको देखते रहना है। यहाँ पे करंट अफेयर्स को फॉलो करते रहना है, डेली आप इसको कवर करते रहें। इसके इसके साथ साथ स्टैटिक जीके जिसको कह सकते हैं हम, जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस भी आपकी दस नंबर की पूछी जाएगी। नॉर्मली ये सभी एक स्टैटिक जीके के अंतर्गत आ जाता है और ये नॉर्मल सी जानकारियाँ हैं। और इतना तो हो सकता है कि इसमें से मोर देन फिफ्टी परसेंट आपको पता भी हो भारत के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं, ठीक है, देश और उनकी राजधानियाँ और उनकी मुद्राएं, कहाँ पे क्या चलता है, पाकिस्तान में क्या चलता है, बांग्लादेश की मुद्रा का नाम क्या है, ठीक है, अमेरिका की मुद्रा का नाम क्या है, राजधानी क्या है, तो देश, राजधानी, मुद्राएं ये आप यहाँ से देख सकते हैं। और राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश, ये भारत के संबंध में है, भारत में कितने राज्य हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनसे संबंधित बेसिक जानकारी आप कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। किस राज्य का, किस राज्य में जो है, किस राज्य का प्रधानमंत्री कौन है, सॉरी किसी किसी राज्य का मुख्यमंत्री कौन है, वहाँ का राज्यपाल क्या है, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है, ये यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके अलावा दिवस जो इम्पोर्टेंट डेज होते हैं, जैसे पर्यावरण दिवस हो गया, विश्व एड्स दिवस हो गया, ठीक है, मधुमेह दिवस हो गया, ये हर महीने में कुछ ना कुछ दिवस आपके पड़ते रहते हैं, इंपॉर्टेंट डेज हैं, ये आपको याद रखने। इसके अलावा भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन एवं उनके मुख्यालय कहाँ हैं, जैसे आईएलओ का इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, उसका मुख्यालय कहाँ पे है, ठीक है, सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है, सार्क को ही दक्षेस कहते हैं, दक्षेस या सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है। तो ये सारे संगठन हैं और उनके जो हेडक्वार्टर्स हैं उनसे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाएंगे। और पर्यटन स्थल, कौन-कौन से पर्यटन स्थल कहाँ पे हैं, ठीक है, इनसे संबंधित क्वेश्चंस आने वाले हैं स्टैटिक जीके में। इसके अलावा कला एवं संस्कृति से प्रश्न भी पूछे जाएंगे, जैसे आपको अलग-अलग राज्यों के नृत्य पूछे जा सकते हैं, वेशभूषा, ठीक है, इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। खेल, खेलों में कितने खिलाड़ी होते हैं, क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं, या फिर इनकी शब्दावली जो होती है कि जैसे मान लो एल बी डब्ल्यू वर्ड जो है किस गेम में यूज़ किया जाता है, तो इस तरीके के खेलों के जो खिलाड़ियों की संख्या होती है वो किस मैदान पर खेले जाते हैं, ठीक है, फुटबॉल कहाँ खेला जाता है, टेनिस कोर्ट पे खेला जाता है, इस तरीके के प्रश्न आपको यहाँ से कवर करने हैं। इसके साथ साथ अनुसंधान संस्थान हैं, अनुसंधान संस्थान इंडिया के संबंध में आपको देखने हैं, जैसे इसरो हो गया, डीआरडीओ हो गया, ये अपने जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनकी अवस्थिति क्या है, कहाँ पे हैं, क्या-क्या इनके, इनके हेडों के नाम भी पूछे जा सकते हैं, कौन इनका जो है डायरेक्टर है, इनके नाम भी पूछे जा सकते हैं। ये आपके सब जनरल अवेयर्स में आने हैं। इसके अलावा पुस्तकें एवं लेखक जो भी महत्वपूर्ण पुस्तकें होती हैं उनके लेखक, इन, इनके नाम भी आपको याद रखने हैं। इसके साथ साथ कौन-कौन से पुरस्कार दिए जाते हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इनके बारे में भी आपको देखना है। जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण, ये भी आपको यहाँ से देखते रहना है। इसके साथ साथ ये जो तीन पॉइंट हैं आपको देख रहे होंगे बारह, तेरह और चौदह नंबर पर। बारह नंबर पर है unseen Hindi passage. Unseen Hindi passage, ये हिंदी पैसेज की बात करें तो ये टेन मार्क्स में पूछा जाएगा। आपको कोई भी दो पैराग्राफ दे रखे होंगे और उनके संबंध में आपको पाँच पाँच प्रश्न दे रखे होंगे जो आपको उन्हीं पैराग्राफ से देख करके वो आंसर देने हैं। ये काफ़ी ईजी रहता है, तो यहाँ से आपको सीधे सीधे दस नंबर बन सकते हैं। ग्राफ और तालिका ये भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं होते, बड़ी नॉर्मल सी चीज़ें होती हैं। तो ये तीस नंबर जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये बड़े कॉमन से हैं। यहाँ आपको इन चीज़ों को हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे, आप और तीन चार दिन में इन चीज़ों को कवर कर सकते हैं। तो यहाँ से ग्राफ से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे जो दस होंगे और तालिका की व्याख्या करने से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे वो भी दस नंबर के होंगे। तो ये हो गया आपका UPSSSC PET exam का सिलेबस।